हमारी आज की कहानी एक बड़े शहर से शुरू होती है और ये कहानी दो लड़कियों पर आधारित है। पहली लड़की का नाम निसा है, जो अपना चेहरा ठीक कर रही थी। निसा के पास बड़े बड़े तरबूज थे, जिनका जरूरत पड़ने पर निसा जरूर इस्तेमाल करती थी। चेहरा ठीक कर वो जैसे ही बाहर आती है तो उसका सामना विल्मा से होता है। दोनों इस समय एयर स्कूल में थीं और दोनों ही प्लेन उड़ाना सीख रही थीं। प्लेन में सबसे पहले विल्मा बैठती है और फिर निसा। विल्मा को लग रहा था कि निसा उसे प्लेन उड़ाना सिखाएगी, जबकि निसा को लग रहा था कि विल्मा सिखाएगी। दोनों आज ही एक दूसरे से पहली बार मिली थीं, इसीलिए दोनों के बीच ये गलत फहमी हो गई थी। बातें करते करते दोनों ने प्लेन चालू कर दिया, जिसके बाद प्लेन हवा से बातें करने लगा था। हवा में आकर निसा कहती है कि मैं आज पहली बार हवाई सफर कर रही हूँ। उसकी बात सुनकर विल्मा कहती है कि मैं भी आज पहली बार हवा में सफर कर रही हूँ। एक दूसरे की बात सुनकर वो दोनों जल्दी ही सब समझ गईं, जिसके बाद वो दोनों डर कर चिल्लाने लगती हैं। दोनों ने बातों बातों में प्लेन उड़ा तो लिया था, लेकिन दोनों को ये नहीं पता था कि इसे नीचे कैसे उतारें। थोड़ी ही देर बाद प्लेन एक गोल्फ के मैदान में आकर गिरता है। गिरने के कारण प्लेन तो टूट चुका था, लेकिन दोनों लड़कियां बाल बाल बचती हैं। अब कहानी को गुनाहों के सरदार की तरफ लेकर चलते हैं, जिसे लोग दादा कहते थे। दादा अपने खास आदमी से बातें कर रहा था। वो अपने एक दुश्मन को मरवाना चाहता था। अपने खास आदमी को सब समझाकर वो कहता है, तुम मैंडी को पैसे और मेरे दुश्मन की तस्वीर भेज दो, बाकी वो खुद समझ जाएगी। अब कहानी में हमें एक बड़ा सा घर दिखाया जाता है, जिसमें मैंडी नाम की लड़की रहती थी। मैंडी एक तेज तरार लड़की थी, जो पैसे लेकर किसी को भी मार सकती है। मैंडी की छोटी बहन जुली भी उसके साथ ही रहती थी। दूसरी तरफ दोनों लड़कियां अपने अपने घर पहुंच गई थीं। दोनों के घर एक दूसरे के साथ ही थे, मगर दोनों को आज पता चला था कि हम दोनों तो पड़ोसी हैं। निसा के कहने पर विल्मा उसके घर में आती है। निसा के घर ताली से चलने वाली लाइट्स थीं, जिन्हें देखकर विल्मा बहुत खुश हो गई। दोनों पिछले एक साल से पड़ोसी थीं, लेकिन दोनों ने एक दूसरे को कभी नहीं देखा था। देखते ही देखते दोनों लड़कियां बैठकर बातें करने लगीं। विल्मा निसा को बताती है कि मैं एक दफ्तर में काम करती थी, लेकिन उन्हें मेरा काम पसंद नहीं आया और उन्होंने मुझे नौकरी से ही निकाल दिया। निसा उसे बताती है कि मैं एक नाचने वाली हूँ। मैं जब नाचती हूँ तो मेरे बड़े बड़े तरबूज जोरों से हिलते हैं, जिन्हें देखकर आदमियों के गन्ने खड़े हो जाते हैं। इतना कहकर वो विल्मा को अपना अजीब सा नाच दिखाने लगती है और विल्मा को उसका नाच अच्छा लगता है। निसा के नाच के बाद विल्मा भी नाचने लगी। उसे थोड़ा बहुत ही नाचना आता था और उसका नाच देखकर निसा भी खुश हो गई। अब दोनों लड़कियां फिर से बातें करने लगती हैं और इसी दौरान उनका ध्यान आज के पेपर पर जाता है। इस पेपर में एक इश्तिहार छपा था, जिसमें लिखा था कि एक क्लब में दो नाचने वाली लड़कियों की जरूरत है। उधर अफसर विल एक मुजरिम से माफिया दादा के बारे में पूछताछ कर रहा था। विल के साथी का नाम जॉन था और वो भी मुजरिम से पूछताछ करने लगता है। पूछताछ के दौरान मुजरिम उन्हें बताता है कि मुझे दादा के ठिकाने के बारे में तो कुछ नहीं पता, लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूँ कि उसका खास आदमी आज क्लब में आने वाला है। अब कहानी को क्लब की ओर लेकर चलते हैं, जिसके मालिक का नाम हेनरी था। दादा इसे ही मरवाना चाहता था और इसी काम के लिए उसने मैंडी को पैसे भेजे थे। क्लब के बाहर दादा के खास आदमी भी पहुंच चुके थे ताकि हेनरी की मौत वो अपनी आंखों से देख सकें। निस्सा और विल्मा भी इसी क्लब में पहुंच चुकी थीं।
हेनरी के क्लब को दो नाचने वाली लड़कियां चाहिए थीं और उसी का इश्तिहार पढ़कर वो दोनों यहाँ आई थीं। क्लब के दफ्तर में मैंडी भी पहुंच चुकी थी और वो आते ही नाचने लगती है। हेनरी को लगा कि वो नाचने वाली है, लेकिन मैंडी मौका देखकर उसे जान से मार देती है। उसकी मौत के कुछ ही पलों बाद निसा और विल्मा भी जल्दी जल्दी दफ्तर में आ जाती है, जिन्हें देखकर मैंडी जल्दी जल्दी छुप जाती है। दोनों लड़कियां हेनरी को अपना नाच दिखाने आई थीं, इसीलिए वो आते ही नाचने लग जाती हैं। उनका नाच देखकर जब हेनरी कुछ नहीं बोलता तो दोनों उसके पास पहुंच जाती हैं। निसा को लगा कि हेनरी उसके तरबूज देखकर कोमा में चला गया। वो उसे कोमा से जगाने की कोशिश करती है और तभी हेनरी का मैनेजर अंदर आ जाता है। हेनरी को लड़कियों के साथ देखकर वो वहां से चला गया। उसके जाते ही हेनरी का सिर ऐश ट्रे में गिरता है, जिसके साथ ही उसके बालों में आग लग जाती है। निसा आग बुझाने की कोशिश करती है, लेकिन गलती से उसने हेनरी पर दारू फेंक दी, जिस कारण आग और भड़क गई। हेनरी का हाल देखकर दोनों लड़कियां डर के मारे दफ्तर से भाग जाती हैं। उन्हें भागते हुए अफसर विल और जॉन देख लेते हैं, जो अभी अभी क्लब के बाहर पहुंचे थे। दादा के खास आदमियों ने भी उन्हें देख लिया था। वो उन दोनों का पीछा करने लगे ताकि उन्हें अगला काम दे सकें। इसी बीच हेनरी का मैनेजर बाहर आकर चिल्लाने लगा कि दो लड़कियों ने मेरे मालिक को रगड़ दिया। हेनरी की मौत के कारण पूरे क्लब में हाहाकार मच गया था। हेनरी की लाश देखकर पुलिस भी हैरान थी। मैनेजर उन्हें बताता है कि मेरे मालिक को दो लड़कियों ने मार डाला। जब पुलिस उससे लड़कियों की पहचान पूछती है तो मैनेजर बताता है, एक लड़की के तरबूज इतने बड़े थे कि उन्हें देखकर किसी का भी गन्ना खड़ा हो जाए। थोड़ी ही देर बाद दोनों लड़कियां अपने घर पहुंच गई थीं। हेनरी की मौत के कारण दोनों बहुत घबरा गई थीं और इसी बीच दरवाजे पर दादा के आदमी भी आ जाते हैं। लड़कियों को पहले तो लगा कि पुलिस वाले हैं, लेकिन जैसे ही दादा के आदमी उन्हें बताते हैं कि हम लोग तुम्हारी मदद करने आए हैं, तो दोनों लड़कियां दरवाजा खोल देती हैं। दादा के आदमी निसा को मैंडी और विल्मा को उसकी छोटी बहन जुली समझ रहे थे। वो उनसे कहते हैं कि अब तुम दोनों को विंग नाम के आदमी को रगड़ना है। दोनों लड़कियां खूबसूरत तो बहुत थीं, लेकिन थोड़ी बेवकूफ भी थीं। उन्हें लगा कि ये लोग उन्हें विंग की मालिश करने को कह रहे हैं। इसी बीच दादा के आदमी उन्हें पैसे देकर कहते हैं कि तुम दोनों के पीछे पुलिस लग चुकी है, इसीलिए हम तुम दोनों को दूसरे शहर भेजने का इंतजाम भी कर देंगे। दोनों लड़कियां उनकी बातें सुनकर खुश हो जाती हैं और वो उनकी हर बात मान लेती हैं। अब कहानी कुछ दिनों बाद एक बड़े से होटल से शुरू होती है। दादा के आदमियों ने इन दोनों को यहाँ भेजा था ताकि दोनों लड़कियां विंग को मार सकें। ये होटल काफी आलीशान और बड़ा था, जिसे देखकर निसा और विल्मा हैरान हो जाती हैं। मैंडी और उसकी बहन जूली भी इसी होटल में पहुंच चुकी थीं। मैंडी यहाँ निसा और विल्मा को मारने आई थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि जब उसने हेनरी को मारा था तब निसा और विल्मा ने उसे देख लिया था। रात होते होते दोनों लड़कियां तैयार होकर होटल में घूमने लगी थीं। निसा के बड़े बड़े तरबूज देखकर कई आदमियों के गन्ने खड़े हो चुके थे। मैंडी और जूली भी उन दोनों पर नजर रखे हुई थीं ताकि मौका मिलते ही वो उन्हें मार सकें। विंग को खोजने के लिए निसा और विल्मा अलग अलग हो जाती हैं और इसी बीच विंग का आदमी निसा तक पहुंच जाता है। निसा उसे बताती है कि मैं विंग को खोज रही हूँ ताकि उसकी रगड़ कर मालिश कर सकूं। विंग के आदमी को लगा कि विंग उसके तरबूज निचोड़ने वाला है और यही सोचकर वो उसे विंग के पास ले आता है।
विंग का आदमी जैसे ही बाहर आता है तो मैंडी उसे मार देती है। वो उसे निसा का साथी समझ रही थी, इसीलिए उसने उसे मार डाला था। अंदर निसा और विंग बातें कर रहे थे, जबकि बाहर मैंडी और उसकी बहन जूली विंग के आदमियों की धुलाई कर उन्हें मार रही थीं। इसी दौरान पुलिस अफसर विल और जॉन भी अपनी टीम को लेकर होटल में पहुंच चुके थे। उन्हें अपने खबरियों से पता चला था कि निसा और विल्मा इसी होटल में रुकी हुई हैं, इसीलिए वो यहाँ आए थे। पुलिस को होटल में देखकर विल्मा छुप जाती है। पुलिस और अपने आदमियों की लाशें देखकर विंग भी सतर्क हो गया था। उसे लगने लगा कि निसा भी पुलिस वालों के साथ मिली हुई है, इसीलिए वो निसा को साथ लेकर भागने की तैयारी करने लगा। पुलिस निसा का पीछा कर रही थी, जबकि विंग को लग रहा था कि पुलिस उसके पीछे लगी हुई है। देखते ही देखते वो निसा को एक बोट में लेकर भागने लगा। इसके साथ ही पुलिस भी उनका पीछा करने लगी। मैंडी और जूली भी निसा के पीछे लग चुकी थी, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि वो यहाँ से भाग रही है। निसा को बचाने के लिए विल्मा भी एक बोट में सवार हो चुकी थी। उसके साथ एक आदमी भी था जो बोट चलाकर निसा तक पहुंचने में उसकी मदद कर रहा था। इसी दौरान जब मैंडी विल्मा के पास आती है तो वो उसके साथी पर गोली चला देती है। उसकी हरकत देखकर पुलिस हैरान थी। वो उसे अपनी बंदूक फेंकने को कहती है, लेकिन मैंडी उसकी बात नहीं मानती। इसी बीच कुछ पुलिस वाले विंग के पास पहुंच जाते हैं, जिसके बाद वो अपनी बोट रोक लेता है। थोड़ी देर बाद सब लोग होटल में वापस आ चुके थे। पुलिस ने विंग को गिरफ्तार कर लिया था। दोनों लड़कियां फिर से एक साथ हो गई थीं। अफसर विल के कहने पर दोनों लड़कियों को भी गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन तभी मैंडी वहां आकर पुलिस को बताती है कि हेनरी को निसा और विल्मा ने नहीं, बल्कि मैंने मारा था। कहानी के आखिर में पुलिस मैंडी और उसकी बहन जूली को गिरफ्तार कर लेती है और नादान निसा और उसकी सहेली विल्मा को छोड़ देती है। इसी के साथ इस कहानी का यहीं अंत हो जाता है। हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप ऐसी ही वीडियोस के दीवाने हैं तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।